आप सभी का स्वागत है DESIGNER CHANNEL में। तो मैं सबके लिए फिर से एक बहुत ही खूबसूरत सा प्यारा सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो चलिए इस डिज़ाइन से आप कुछ भी बना सकते हैं, शॉल बनाएँ, मफलर बनाएँ, scarf बनाएँ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ पे आप थ्री प्लाई, फोर प्लाई कोई भी वूल का यूज़ कर सकती हैं। तो अभी जो मैं बना रही हूँ यहाँ पे मैंने ओसवाल की फोर प्लाई वूल ली हुई है और यहाँ पे क्रोशिया मैंने जो यूज़ किया हुआ है two point five M M crochet है। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे टेंशन लेंगे, one two three four five six seven eight nine और ये टेन। टेन चेन लेने के बाद देखिए क्रोशिया पे धागा लेंगे और जहाँ से हमारा धागा लगा हुआ है इस चेन से काउंट करेंगे हम। One two three chain skip करेंगे, फोर्थ वाले में डालेंगे यहाँ पे और यहाँ एक डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। फिर से यहाँ से टेन चेन लेंगे हम, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। दस चेन लेने के बाद देखिए फिर से यहाँ से काउंट करेंगे हम, क्रोशिया पे पहले धागा ले लेंगे, एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और ये चौथी वाली चेन में डालेंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह से हमारी दो डिज़ाइन हुई। फिर से हम इसी तरह से करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। दस चेन लेने के बाद देखिए क्रोशिया पे धागा लेंगे, फिर से एक दो तीन चेन स्किप करेंगे और फोर्थ वाली चेन पे डालते हुए हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। तो टोटल हमारे पास ये तीन डिज़ाइन बनके कंप्लीट हुई है, एक दो और ये तीन। अब टेन चेन लेते हैं, one two three four five six seven eight nine और ये टेन। टेन चेन लेने के बाद अब ध्यान दीजिएगा क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब जो हमने इसे ज्वाइंट किया हुआ है देखिए ये, अब इसके बगल वाले से यहाँ से तीन चेन काउंट करेंगे हम, देखिए एक दो और ये तीन, तीसरी चेन से हम यहाँ से बुनना शुरू करेंगे। देखिए नीचे से काउंट करेंगे, एक दो और ये तीन, तीसरे नंबर चेन पे डालेंगे, यहाँ पे डबल क्रोशिया करेंगे तो एक डबल क्रोशिया हो गई। फिर उसके बाद वाले चेन पे करेंगे, यहाँ भी एक डबल क्रोशिया करना है, दो हो गई, फिर उसके बाद में भी एक डबल क्रोशिया करेंगे। तो टोटल हमारे पास तीन डबल क्रोशिया हो गई। अब जो हमने ये डबल क्रोशिया बनाया था इसके बीच में जो गैप है यहाँ पे भी डालते हुए हमें double crochet, sorry double crochet नहीं करना, ट्रिपल क्रोशिया करना है हमें।
दो बार धागा लेंगे, देखिए डालना हमें यहीं पे है, लेकिन दो बार धागा लेंगे इस तरह से और ट्रिपल क्रोशिया करना है। दो दो फंदे करते हुए हमें तीन बार निकालना, एक बार निकाला, दूसरी बार और ये तीसरी बार। फिर से दो बार धागा लेंगे क्रोशिया पे, नेक्स्ट वाली चेन पे डालेंगे। दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, एक बार निकाला, दूसरी बार और ये तीसरी बार। फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन पे डालेंगे। टोटल हमें तीन चेन में डालना है। तो देखिए यहाँ भी दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, एक, दो और ये तीन हो गया। अब देखिए ये जो हमारी गैप बनी हुई है डबल क्रोशिया की, यहाँ पे डालेंगे, यहाँ भी हम इस तरह से बनाएंगे। ये जो छोटी सी गैप बनी हुई है यहाँ पे भी हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे, दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे। तो एक बार निकाला हमने, फिर से लेंगे दो बार धागा, ये दूसरा ट्रिपल क्रोशिया हो गया मेरा, फिर से दो बार धागा लेंगे और ये तीसरी बार ट्रिपल क्रोशिया हो गई। अब यहाँ पे हम तीन चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन। फिर से इसी जगह पे डालते हुए फिर से हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे इस तरह से, दो बार धागा लेंगे, दो फंदे निकाले, फिर दो फंदे और फिर से दो फंदे, फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे और इसी जगह पे फिर से दो बार ट्रिपल क्रोशिया करेंगे, एक बार निकाला, दूसरी बार और ये तीसरी बार, दो दो फंदे करते हुए तीन बार निकालना आपको। दो फंदे निकालने हैं, दो फंदे निकालने हैं और दो फंदे निकालने हैं। तो देखिए ये जो हमने डबल क्रोशिया जो बनाई थी यहाँ पे गैप में, तो इसमें हमने इस तरह से बनाया, एक ही चेन में से तीन ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाया। अब क्रोशिया पे फिर से धागा लेंगे और यहाँ से काउंट करेंगे वन, टू और ये थ्री, तीनों चेन में हम एक एक बार ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पे डालेंगे इस तरह से, फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन पे डालेंगे, यहाँ पे हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे, फिर से नेक्स्ट वाली चेन पे ट्रिपल क्रोशिया बनाना है हमें इस तरह से। अब देखिए कैसे बनाना है। अब जो यहाँ हमारी गैप बनी हुई है ये वाली, अब यहाँ पे हमें पफ बनानी है। एक में हम इस तरह से डिज़ाइन बनाएंगे और एक में पफ बनाएंगे। क्रोशिया पे था, सॉरी, अब देखिए यहाँ पे डालेंगे हम और यहाँ से पफ निकालेंगे हम। तो एक बार हो गया, फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे, दूसरी बार फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, तीसरी बार फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, चौथी बार फिर से क्रोशिया पे धागा लेंगे, पांचवी बार। टोटल फाइव टाइम निकालना है हमें। इस तरह से लेंगे हम, सारे फंदे एक साथ निकालेंगे।
फिर यहाँ पे इसे बांधेंगे। बांधने के बाद तीन चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन। फिर से पफ बनाएँगे यहाँ पे एक। तो पाँच बार में निकालना हमें, एक बार निकाला, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार और ये पांचवी बार। सारे फंदे बंद करेंगे यहाँ पे इस तरह से। अब देखिए पफ बना लिया हमने, क्रोशिया पे धागा लेंगे और फिर से देखिए हम इसी तरह से बनाने हैं। तो यहाँ से यहाँ से देखेंगे डिज़ाइन को, देखिए एक, दो और ये तीन, यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे। जैसे मैंने यहाँ शुरुआत में बनाया हुआ सेम आपको इधर भी बनाना है आपको। तो यहाँ पे लेंगे हम ट्रिपल क्रोशिया करना है, डबल क्रोशिया नहीं। अगर आपको ट्रिपल क्रोशिया ना पसंद तो डबल क्रोशिया में भी ये डिज़ाइन अच्छी लगेगी। दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे हम। तो एक बार हो गई, फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन पे डालेंगे, दूसरी बार, फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन पे यहाँ भी ट्रिपल क्रोशिया बनाएँगे। ये जितनी भी डिज़ाइन चलेगी ट्रिपल क्रोशिया की ही चलेगी, सिर्फ बीच में हमारे पफ आएँगे। देखिए तीन ट्रिपल क्रोशिया कर लिया, अब इसके बीच में बनाएँगे। ये जो गैप दिख रही है आपको यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे हम इसी तरह से बनाएँगे। यहाँ पे आपको तीन ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। एक ट्रिपल क्रोशिया बना लिया हमने, ये दूसरी ट्रिपल क्रोशिया, तीसरी ट्रिपल क्रोशिया, फिर तीन चेन लेंगे हम, एक, दो और ये तीन चेन, फिर से दो बार धागा लेंगे क्रोशिया पे और यहाँ पे डालेंगे हम। देखिए इस तरह से डाला हमने, एक बार लिया, दूसरी बार और ये तीसरी बार, फिर क्रोशिया क्रोशिया पे धागा लेंगे, एक बार बनाया, दूसरी बार और ये तीसरी बार, दो हो गई, फिर से लेंगे। देखिए यहाँ पे बना लिया हमने। अब देखिए क्रोशिया पे फिर से दो बार धागा लेंगे और इसके बगल में तीन चेन जो है इसमें डालते हुए बनाएँगे। देखिए एक, दो और ये तीन, तीनों में बनाएँगे। ये इसमें तो हमारी चेन डली हुई है, इसमें नहीं बनाएँगे। इसके नेक्स्ट वाली चेन में देखिए एक बार फंदा निकाला, दूसरी बार और तीसरी बार, दो हो गई और ये तीन हो गई। अब जो लास्ट में चेन बची हुई है यहाँ पे, यहाँ पे एक हम डबल क्रोशिया कर लेंगे।
सॉरी, यहाँ तीन फंदों को तीन बार निकालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे लेकिन तीन फंदों को तीन बार निकालेंगे हम, एक बार, दूसरी बार और ये तीसरी बार। इस तरह से देखिए हमारी पहली लाइन बनके कंप्लीट हो गई। दूसरी लाइन के लिए यहाँ पे अब हम सिक्स चेन लेंगे। यही दो लाइन को आपको बार बार रिपीट करना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। छः चेन लिए हमने, इधर पलट जाना है आपको। पलटने के बाद देखिए क्रोशिया पे दो बार धागा लेंगे। अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे ये वाली देखिए, यहाँ पे सिक्स आपको ट्रिपल क्रोशिया दिख रही है तो एक, दो, तीन में बनाएंगे, ये तीन को छोड़ देंगे हम। देखिए यहाँ पे डालेंगे हम इस जगह पे एक ट्रिपल क्रोशिया हो गई, दो, और ये तीन। अब ये तीन स्किप करते हुए अब इसके बीच में जो खाली जगह है यहाँ पे बनाएंगे हम फिर से इसी तरह से तीन ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और तीन ट्रिपल क्रोशिया इसके बीच में बनाएंगे। इस तरह से धागा लेंगे और यहाँ से बनाना शुरू करेंगे। तीन हो गई, फिर तीन चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन, फिर से इसी जगह पे तीन बार बनाएंगे चेन के अंदर ही। टोटल छः बार बनाना है और बीच में तीन चेन का गैप लेंगे हम। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें आप लोग। इस तरह से करते हुए देखिए, फिर यहाँ पे दो लेंगे, फिर से दो लेंगे और फिर से दो लेंगे हम इस तरह से। फिर से देखिए क्रोशिया पे धागा लेंगे दो बार। अब देखिए तो देखिए बीच में हमने यहाँ पे बना लिया। अब क्रोशिया पे फिर से हम दो बार धागा लेंगे। अब देखिए यहाँ पे सिक्स है हमारे पास ट्रिपल क्रोशिया, तो एक, दो, तीन को छोड़ देंगे। जो हमारे पफ के साथ जो बगल में है इन तीनों में बनाना है हमें। इस तरह से धागा उठाते हुए नीचे की तरफ से डालेंगे, यानी फ्रंट पोस्ट आपको ट्रिपल क्रोशिया करना है इस तरह से। एक बार हो गया, फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे, उसके नेक्स्ट वाले में बनाएंगे, दो दो फंदे करते हुए निकालेंगे, फिर से दो बार धागा लेंगे और उसके नेक्स्ट वाले पे डालेंगे, दो दो करते हुए निकालेंगे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए पफ है तो पफ के बीच में, सॉरी पफ के बीच में फिर से पफ बनाएंगे, क्रोशिया पे धागा लेंगे, यहाँ पे डालना है आपको। एक बार निकाला हमने, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार और ये पांचवी बार। सारे फंदों को एक साथ निकालेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन चेन। फिर से इसी जगह पे डालेंगे, फिर से एक पफ बनाएंगे। तो एक बार निकाला हमने, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार और ये पांचवी बार। ऐसे लिया, बंद किया हमने इसे। अब देखिए पफ की जो बगल में है, इसमें भी हमें डिज़ाइन बनाना है। इन तीन में एक, दो, तीन और इन तीन को स्किप कर देना है। ऐसे लिए दो बार धागा इस तरह से उठाएँगे हम इसे। दो फंदे निकालेंगे, दो फंदे और फिर से दो फंदे। यहाँ भी इसी तरह से करेंगे। टोटल तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाना है हमें। एक हो गई, दो और ये तीन। अब देखिए शुरुआत में जैसे हमने यहाँ पे बनाया था गैप में, इस गैप में उसी तरह से हमें यहाँ बनाना है। देखिए इस बीच में बनाना है हमें फिर से हम तीन ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और तीन ट्रिपल क्रोशिया। तो चलिए यहाँ पे बना लेती हूँ मैं। दो, तीन, फिर से तीन चेन लेंगे हम, एक, दो और ये तीन चेन। क्रोशिया पे धागा लेंगे दो बार, एक, दो, फिर से इसी जगह पे तीन बार बनाएँगे हम। दो हो गई और ये तीन। फिर से क्रोशिया पे दो बार धागा लेंगे। अब देखिए यहाँ पे भी सिक्स है आपके, एक, दो, तीन, इन तीनों को स्किप करेंगे। लास्ट में जो तीन है इसमें डाल के बनाएँगे हम। इस तरह से यहाँ पे लेना है एक ट्रिपल क्रोशिया, दूसरी ट्रिपल क्रोशिया और ये तीसरी ट्रिपल क्रोशिया। इस तरह से क्रोशिया पे धागा लेंगे। अब इसके बीच में यहाँ पे डालते हुए हम तीन फंदों को तीन बार निकाल लेंगे हम इस तरह से। देखिए तो हमारी ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। तो यही दो रो को बार बार हमें रिपीट करते हुए जाना है आपको। तो देखिए इधर से फिर किस तरह से बनाना है पीछे साइड से, तो यहाँ पे हम चार चेन ले लेंगे। पहले एक, दो, तीन और ये चार चेन इधर पलट जाएँगे हम। अब एक, दो, तीन बची हुई हमारे पास, तो यहाँ फिर हम ट्रिपल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। देखिए जैसे पहली रो बनाई थी सेम उसी तरह से बनाएंगे। फिर यहाँ पे बनाएंगे हम दो ट्रिपल क्रोशिया हो गई, फिर यहाँ पे डालेंगे, ये तीसरी हो गई। अब इसके बीच में बनाएंगे तीन ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन और तीन ट्रिपल क्रोशिया। जैसे मैंने यहाँ पे बनाया सेम आपको यहाँ इस तरह से बनाना है। फिर सीधी साइड से आएंगे तो फिर जैसे मैंने यहाँ पे आगे की साइड से डालते हुए बनाया, ये वाली राउंड जैसे मैंने बनाया है सेम आपको इसके नेक्स्ट राउंड में इस तरह से बनाना है। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप सबको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें आप लोग। तो मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.